एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल दहूप उत्राकर्ण में तो देखे हम लोग शब्द भेट पढ़ रहे थे जिसमें हमने इसके प्रकार देख ले थे बाकि आप अपने इस तर से भी उन्हें देखते रहे ना तो आप लोगों के लिए इजी हो जाएगा आज इसी वीडियो को हम आगे बढ़ाते हैं और आज हमें देखने हैं इसके अन्य प्रकार कौन से थे दूसरे नम्बर बाता है रचना एवमं बनावट के आधार पर तूरटर या बनावट के आधार पर शब्द के टीन प्रकार की होते हैं जिसमें सबसे पहला है रूट शब्द, दूसरा है योगिक शब्द और तीसरा है आपका योग रूट शब्द ठीक है? निनके नाम आपको पता होना चाहिए और सबसे पहला रूट शब्द किसे कहते हैं वो आप लोग देख लीजे रूडशब्द उन शब्दों को कहा जाता है जो विभाजित होकर याने कि अलग होकर जिनका कोई भी सार्थक अर्थ नहीं निकलता है याने सार्थक खंड जिनका नहीं हो उनको कहा जाता है रूडशब्द तो आपको लिखना है जिन सब्दों का शार्थक खंड ना हो ये क्या कहलाते हैं रूडशब्द कहलाते हैं सार्थक का क्या मतलब है सार्थक का मतलब होता है जिसका कोई अर्थ निकलता है तो इनका कोई भी अर्थ नहीं निकलेगा वो कहलाएंगे आपके root शब्द जैसे इसका example आप लोगों को देखना है अगर मैं राम लिखती हूँ और मैं आपको कहती हूँ कि इसको आपको अलग-अलग करके लिखना है तो आप लोग कैसे लिखेंगे रा प्लस मा राम हो जाएगा लेकिन इस रा और मा का कोई मतलब है अलग हूँ कि इसका कोई मतलब भी नहीं बनता तो इस तरीके के शब्द आपके क्या कहे जाएंगे root शब्द कहे जाएंगे या फिर मैं आपको कहती हूँ रात लिखें और इसको आप अलग करके देखें तो आप क्या करेंगे रा प्लस तो कर देंगे इसका भी कोई मतलब नहीं निकलता है इसी तरीके के जो शब्द होंगे नहीं कहा जाता है root शब्द अब दूसरा है आपका योगिक शब्द योगिक शब्द उन शब्दों को कहा जाता है जिनके खंड होके याने के अलग अलग होके ये कुछ विशेश अर्थ निकालते हैं अर्था जो दो शब्दों के या दो शे अधिक सब्दों के मेल से बनते हैं उनको कहा जाता है योगिक शब्द ठीक है ये योगिक है योगिक नहीं है ठीक इनको कहा जाएगा यौगिक शब्द, इसके उधारान आप किस तरीके से दे सकते हैं, सबसे पeli, जब आप इसकी परिभाशा लिख लिए ये वो शब्द जो दो या इस तरीके के जो शब्द होते हैं इनको कहा जाता है योगिक शब्द जैसे राजपुत्र मैंने लिखा शौर्ट में इसको क्या कहा जाएगा राजपुत्र लेकिन जब आप इसको खंड करेंगे तो किस तरीके से राजा का पुत्र इसी तरीके से आपका होता है पाठ शाला ठीके पाठ शालों का अगर अलग करेंगे तो इस तरीके जो शब्द होते हैं, उनको कहा जाता है योगिक शब्द या आपको पता होना चाहिए. अंतिम है आपका योग रूड शब्द. तीसरा है योग रूड शब्द. अब इसमें आप देख रहे होंगे योग भी है और रूड भी है, यानि कि ये दोनों से मिलकर बना है, तब जाकर ये क्या हुआ है, योग रूड हुआ है. योग मतलब क्या है इसमें दो या दो से अधिक शब्द तो होंगे होंगे साथ में क्या है रूड है यानि कि ये जो शब्द होते हैं ये कुछ विशेश शब्द होते हैं जो कि अलग होकर इनका कुछ विशेश अर्थ निकलता है तो वे शबी सब्द जिनका विशेश अर्थ निकलता है ठीक है विशेश अर्थ निकलता है क्या कहलाते है योग रूड शब्द कहलाते है ठीक है इसका अगर मैं आपको उधारान देती हूं तो इसका सबसे पहला उधारान आपको लिखना है पीतांबर पीतामबर किसको कहा जाता है, पीतामबर का मतलब क्या होता है, सबसे पहले ये पता होना चाहिए, पीतामबर का मतलब होता है, पीला वस्त्र, पीला प्लस वस्त्र, ये होता है पीतामबर का मतलब, और ये जो पीतामबर है, किसके लिए ये शब्द यूस किया जाता है, श्र कोई भी चीज को बताते है, उसको कहा जाता है योगरूड सब्द, इसी प्रकार से जो आपका दशानन है, दशानन का क्या मतलब होता है, दससर्वाला, तो वो कौन है, रावन है, वो भी आपका क्या होगा, योगरूड होगा, इसी तरीके से पंकज, अगर हम गहें, तो इस तरीके के जो शब्दोत है जिनका एक विशेश अर्थ होता है उनको कहा जाता है योग रूड शब्द ठीक तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए एक्जामे कोशन कैसे पूछेगा आपको कुछ शब्द देदेगा उनमें से आपको पूछेगा कि निम लिखित में देखते हैं तीसरा भाग इसका देखते हैं वो है रूप या परियोग के आधार पर ठीक है तो अब शब्द का जो तीसरा भाग है वो क्या है रूप या परियोग के आधार पर रूप पॉब्लिक परियोग के आधार पर तो रूप या फिर परियोग के आधार पर ये दो प्रकार के होते हैं एक है विकारी और दूसरा है अविकारी विकारी शब्द और अविकारी शब्द ठीके तो सबसे पहला है विकारी शब्द विकारी शब्द कौन से कहलाते हैं जो आपके लिंग वचन और कारक के आधार पर इनका आप क्या कर सकते हैं वर्गी करान करन सकते हैं याने कि इसके आधार पर आभी नहीं चेंज कर सकते हैं इनको कहा जाता है विकारी शब्द ठीक है तो आपको सबसे पहले पता होना जाए इसमें क्या-क्या बदलेगा एक तो लिंग, दूसरा वचन और तीसरा कारक ठीक है इसके आधार पर जो भी शब्द होते हैं उनको विकारी शब्द कहा जाता है जैसे कि अगर मैं उधारान आपको दून लड़का खेल रहा है इसका अगर लिंग परिवर्तन करना हो तो इसका क्या हो जाएगा लड़की खेल रही है ठीके तो यहाँ पर क्या हो गया लिंग परिवर्तित हो गया पहले क्या था लड़का था यानि यह पुलिंग बता रहा था अभी लड़की हमने कर दिया यह इस्तरी लिंग बताने लग वहीं वचन की बात करे, तो अगर इसी लड़का खेल रहे हैं, को मैं कर दूँ लड़के खेल रहे हैं, लड़के खेल रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा, एक वचन से बहु अचन हो जाएंगे, ठीक है? इस तरीके के जो भी शब्द होते हैं इनको कहा जाता है विकारी शब्द इस तरीके के शब्द जो भी होंगे इनको विकारी शब्द कहा जाएगा इसके लाओ जो आपकी संग्या सर्वनाम, विशेशाण और क्रिया होती है ये भी आपकी किस में आते हैं विकारी शब्द में आते हैं ये आपको पता होना चाहिए संग्या यानि किसी का नाम हो सर्वनाम आपको बता है में जो संग्या के स्थान पर यूज़ किये जाते हैं तो ये सारे आपके किस में आते हैं क्रिया या विशेंशनल इनको कहा जाता है विकारी शब्द ठीक ये आगे हम पढ़ेंगे पर आपको अभी तक इतने ही पता हूना चीक कि इसको क्या कहा जाता है, विकारी शब्द कहा जाता है तो अविकारी शब्द कौन से कहलाते है वे शब्द जिन पर लिंग, वचन या फिर कारक का कोई परभाव नहीं पढ़ता है वच्चन और कारक का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा प्रभाव नहीं पड़ता है ये आपके क्या कहलाते हैं अविकारी शब्द कहलाते हैं तो अविकारी शब्द में कौन से मुख्यत आते हैं जो भी आपके अव्य होते हैं वो सारे आपके अविकारी शब्द में आते जैसे के आज, कल, में, से, पर ये जो भी है अव्य के प्रकार अभी हम पढ़ेंगे आगे चलकर तो अव्य आपकी किस में आते हैं अविकारी शब्द में आते हैं वहीं संग्या, सर्वनाम, विशेशन या फिर ख्रिया आपकी किस में आती है विकारी शब्द में आती हैं तो अंदर की चीज़ मैं आपको बता दी है या आपको इस तरीके से याद करने है अब बढ़ते हैं अंतिम भाग की तरफ जो की है चौथा तो आप लोग समझ गयोंगे विकारी और अविकारी में डिफरेंस क्या है मेली जो डिफरेंस है वो किस चीज़ का है जो आपके विकारी सब्द है इन में लिंग वचन और कारक का आप प्रभाव पड़ता है यानि अगर लड़का है तो उससे आप लड़की कर सकते हो पुलिंग से स्ट्रिलिंग कर सकते हो एक वचन ने उसको बहुवचन कर सकते हो लेकिन जो आपके अभिकारी शब्द है इन पर इसका कोई प्रभाव नहीं कर पड़ता है प्रभाव कैसे नहीं पड़ेगा जैसे आज है तो इस आज को ना ये इस्ट्रिलिंग है ना पुलिंग है ना इस पर कोई कारक है ना कुछ है इसको आप बदल नहीं सकते हो ये आज का आज ही रहेगा या फिर अकर किसी शब्द के बीच में आता है तो इस में पे आपका किसी भी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा ये में ही रहेगा तो इस तरीके के जो शब्द है इनको क्या कहा जाएगा अविकारी शब्द कहा जाएगा और ये आपके किस में आते हैं अव्वे में आते हैं अव्वे में भी अलग अलग प्रकार के अव्वे होते हैं उनको हम आगे पढ़ेंगे तो उस तरीके के जो भी शब्द हैं वो आपकी कौन से हैं अविकारी शब्द होते हैं अब मैं उम्मीद करते हैं आप लोग समाझ ग के अर्थ के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं चार प्रकार के होते हैं जिसमें एकार्थी शब्द अनेकार्थी शब्द विलोंग शब्द और आपके परियावाची शब्द होते हैं ठीक है तो एकार्थी एकार्थीज़ीज़ सब्धका घंबक को धाराण डेने यह आँपर बैठ हूं तो अगर यहाप सकता है मतलब ऐसक na ऑर धतूरा भी हो सकते हैं सो ना या फिरिस्ट्स का अर्थ क्या होता है धतूरा भी हो सकते हैं इस तरीकर इस तरीके के जो शब्द आप लोगों के लिए लेकर मैं आई हूँ जिनने मैं अभी बोर्ड पर लिख लेती हूँ आपको ने नोट कर लेना है ये बहुत बार एक्जामस में रिपीट भी हुए है और आपको इने इसी तरीके से याद कर लेना है तो समय बचाने के लिए मैं इन्हें यहां पर लिख आप इनने फिर note कर लेना तो ये कुछ एकार्थी शब्द मैंने यहाप लिखे हैं इनको आपको ऐसे ही note कर लेना है और इनहें याद कर लेना ठीक है सब्सेह्पहले मैंने लिखा है वाचाल वाचाल किसको कहते है जो बहुत ज्यादा बोलने मुप्ष का मतलब होता है मूक्ष की इच्छा रखने वाला उसको क्या कहा जाएगा मुमुक्ष कहा जाएगा ठीक है अन्यमनस्क का मतलब होता है जिसका मन किसी दूसरे की ओर हो ठीक है अन्यमनस्क अगर पुछा जाए तो जिसका मन किसी दूसरे की ओर हो उसको क्या कहा जाएगा अन्यमनस्क कहा जाएगा अपनिवेशिक किसको कहा जा यहां कि हमेशे रहने वाले को ठीक है उसको कहा जाता है शाष्वत इसी प्रकार से मैं और अभी लिखने वाली हूं आप लोग इने ऐसे ही नोट कर लेना उसी के आगे से आपको लिखना है उरंग उरंग का क्या मतलब होता है छाती के बल चलने वाला नेक्स अमोग अमोग का बल होता है निश्वल ना होने वाला अस्त्र का मतलब होता है दूर से चलाया जाने वाला इसी के बाद एक आता है आपका सस्त्र सस्त्र का मतलब क्या होता है जिसको आप पास से चला सकते हो ठीक है किला जाता है सदा विद्क उसके बाद है उनका मतलब ह yapmış है जिसने बिल चुका दिया हो उसको क्वात कहा जाएगा हुए उनका जाएगा अगर आप से पुछरे तो जिसका नमों पहले हुआ उसको अग्रज जाएगा और अनुज किसको कहा जाएगा जिसका जन्म बाद में यानि जो बड़ा भाई होता है उसको अग्रज कहते हैं और छोटे भाई को अनुज कहते हैं इसके बाद है जीजीविशा का मतलब होता है अधिक समय तक जीने की इच्छा रखने माला ठीक है नेक्स आपका ज जिगिशा का मतलब होता है जीतने की इच्छा रखने वाला जीतने की इच्छा रखता है जट्रागनी जट्रागनी का आप radically को मरे बता एक द्लबा कि द्यान रखने है यह वही है जो आपसे पुछा जाए तो जिसके समान दूसरा नहो अधुतिया सब्द है जिसके समान दूसरा नहो उसको क्या कहते है अधुतिया कहते है अनाहुत अगर आपसे पुछे जाए तो जिसे बुलाया ना गया हो उसको क्या कहेंगे अनाहुत कहेंगे नंद कानन का मतलब होता है अधुदा का मतलब होता है जिसके आशा न की गई हो उसको अपरत्याशित कहा जाएगा जिसका कोई भी शत्रु नहीं होगा उसको कहा जाएगा अजाद सत्रु और अजानु बाहु कहा जाएगा जिसकी भुजाएं जो है वो गुटनों तक पहुंशती हो यानि लंबी भुजाए वाले को क्या कहा जाएगा अजानु बाहु कहा जाएगा ठीके इसके बाद थोड़े बहुत और बच्चते हैं उनको अभी हम नोट कर लेते हैं वो भी आप लोग नोट कर लेना ठीके उसी क्या अब आपको लिखना है राजसीक राजसीक का क्या पर विश्वास रखने वाला ठीके यानि समान अधिकारों पर विश्वास रखने वाले को समाज बात कहा जाएगा किवदंति का क्या मतलब होता है जो लोगों के द्वारा सुने गई बात होती है उसको कहा जाएगा क्रितहन कहा जाएगा किये गए उपकारों को नमानने व मूरƯ कहा जाएगा नेक्सट अधीर का मतलब होता है जिसके किसी से लगाव नहीं होता है निशिय का मतलब होता है अर्द रातरी का समय को कहा जाएगा निशिया दिर्ग सूतरी का मतलब होता है धीमी गती से कारे करने वाला जो बहुत धीरे धीरे कारे करता है उसको कहा जाता है दिर्ग सूतरी और अंतिम है आपका गतानु गती गतानु गती का मतलब होता है प्राचीन आदर्श के अनुसा यहीं से कुछ न कुछ आ जाए बागे आप अपने इस तर से भी देख लेना नहीं तो इनको कम से कम देख कर ही जाना ठीक है इसके बाद मैं ऐसे ही आपके यहाँ पर अनेकार्थी शब्द भी नोट कर लेती हूँ जो आपके लिए काफी important है तो यह मैंने कुछ अनेकार्थी ठीक है यह भी आपके फल के लिए कहे जाते हैं पट का क्या मतलब होता है कपड़ा पर्दा या किवार ठीक है पानी का क्या मतलब है जल स्वाभिमान या वर्ण चमा क्या लज्जा इतने सारे शब्द पानी के लिए यूज किये जाते है ठीक है पयोधर का क्या क्या मतलब ह के लिए परियोगत होता है इश्वर महापूरुष और पूज्यगान ये भी भगवान के लिए कहा जाता है मरत्य के लिए मरने वाला शरीर या मनुश्य उसको क्या कहा जाता है मरत्य कहा जाता है इसी तरीके से नग का क्या मतलब होता है एक है परवत दूसरा है संक्या दीसर जातरूप का क्या मतलब होता है? सोना और धतूरा ठीक है? इसके अलवा कनक के लिए भी सोना और धतूरा परियोग किया जाता है इसके अलवा नीलकंट है आपका मोर, शिव और एक पक्षी ये नीलकंट के लिए कहे जाते हैं एक पक्षी का क्या मतलब है यहां पर? कोई एक पक्षी है जिसके नाम भी नीलकंट है ठीक है? तो उसके लिए मैंने एक पक्षी लिखाया है आपको कैसे लिखना है? एक पक्षी का नाम क्या है? नीलकंट है उसके लिए नीलकंट कहा जाता है इसके बाद है आपका महीधर तो महीधर कहा जाता है शेशनाक या फिर पहाड के लिए सारंग के देखिए बहुत सारे हैं और यह आपको याद भी रखना है तो सारंग में कोयल है, चातक है, मोर है, हंस है, बाज है, सिहा है, घुड़ा है, सूर्य है, चंद्रवा है और बादल है तो यह भी आपसे काफी पुछा जाता है इसके बाद तरंग है, तरंग के लिए क्या क्या कहा जाता है स्वर है, लहरी है और उमंग है धवल, धवल के लिए कहा जाता है उजला, सफेद, साफ और निशकलंग, ठीक है ये किसके लिए कहा जाता है धवल के लिए है तीर के लिए है नदी, तट, बान और समीप इसके बाद है चपला, तो चपले के लिए कहा जाता है बिजली, लक्षमी या चंचल, ठीक गाय, स्वर्ग, आँख या ऍंद्रिया इसके बाद, अमरीत के लिए कहा जाता है सुधा, जल, मुक्ति, दूद, मृत्यु रहित इसके बाद, कटक, कटक का क्या है सेना, शिविर, श्रिंखला, समू और चटाई ये कटक के लिए कहा जाता है इसके बाद आब आप के लिए कहा जाता है पानी चमक छवी और शोभा ठीक है इसके बाद अनंत अनंत के लिए कहा जाता है अंतहीन निरित्या आकाशी बहुत बहुत अधिक और विश्णू ठीक है इसके बाद अंकुष अंकुष के लिए कहा जाता है नियंतरण और दबाव इसके बाद आपका अज, अज में कहा जाता है ब्रह्मा, ईश्वर और बकरा, ठीक है इसके बाद अक्ष, अक्ष के लिए कहा जाता है धूरी, जो आपकी धूरी हम लोग गिनते हैं उसको कहा जाता है ठीक है इसके बाद आँख है और खील है तो इसको कहा जाएगा अक्ष ठीक अर्थ का क्या है धन कारण और मतलब ठीक है इसके बाद अंति में आपका ताथ और ताथ के लिए क्या क्या परयोग किये जाते हैं पूजे और पिता तो इस तरीके के आपके अन्यकार्थी शब्द आते हैं जो आपको पता होने जाए और कम से कम इतने आप लोग रट लेना इनको अच्छी से देख लेना आपके एक्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे ठीक है ये mostly वही है जो बहुत सारे यहाँ उत्राखन में या अन्य स्टेट में पूछे गए हैं वही सारे मैंने यहाँ पर collect किये हैं तो इनको आप लोग देख लेना इसके साथ ही वीडियोस को आपको लोगों को like share करना होगा उसे मुझे motivation मिलेगे और मैं और अच्छी चीज़ें आप लोगों के लिए निकाल कर लाओंगी ठीक है उम्मीद कर जो वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी वीडियो पसंद आई है तो आपको like share जरूर करना है ठीक कल हम जो पढ़ेंगे तत्सम तद्वाव भी हम इसी तरीके से पढ़ेंगे इसके अलावा तत्सम तद्वाव के एक trick है जो भी मैं आपको कल बताऊंगी तो आप लोग उसके लिए तयार रहना ठीक इसके बाद इसी का next आपका बचता है परियावाची या फिर विलोम वो भी हम इसी तरीके से पढ़ेंगे जो important होंगे वो मैं आपको लिख वालूंगी तो एक दिन की वीडियो में इतना possible नहीं होता है इसलिए एक दिन का आपको और wait करना पड़ेगा तो आज की वीडियो मैं यहीं पर समाप्त करती हूँ धन्यवाद